हेलो, PHP में फॉर्म को कैसे क्रिएट किया जाता है, इसको सीखने से पहले हमें ये पता होना चाहिए कि PHP में Get और Post मेथड क्या होते हैं, इसके बारे में हमें नॉलेज होना चाहिए। तो सबसे पहले यहाँ पे हम Get मेथड, इसकी डेफिनेशन क्या है। HTML form में Get मेथड से डेटा को सर्वर साइड में सेंड कर सकते हैं और डॉलर अंडरस्कोर Get variable का इस्तेमाल HTML form data को सर्वर साइड में कलेक्ट करने के लिए होता है। HTML form data को Get मेथड के साथ सर्वर साइड में सेंड करते टाइम HTML form के सभी डेटा URL में शो होते हैं और Get मेथड से लिमिटेड इंफॉर्मेशन डेटा को सेंड कर सकते हैं। इसके बाद Get मेथड में कुछ पॉइंट्स हैं, उनको याद रखना जरूरी है। तो यहाँ पे सबसे फर्स्ट पॉइंट है, HTML form में Get मेथड से सेंड की जाने वाली सभी इंफॉर्मेशन URL में विजुअल होती है। तो यहाँ पे Get मेथड के ज़रिए हम जो भी इंफॉर्मेशन सेंड करते हैं वो इंफॉर्मेशन जो है वो URL में विजुअल होती है। इसके बाद सेकंड पॉइंट है, Get मेथड में लिमिट करेक्टर स्ट्रिंग सेंड कर सकते हैं, जिसमें 1024 करेक्टर ही सेंड कर सकते हैं। इसके बाद थर्ड पॉइंट है, अगर हम पासवर्ड या दूसरी सेंसिटिव इंफॉर्मेशन को सर्वर में सेंड करनी हो तो Get मेथड से नहीं करनी चाहिए। ये क्यों नहीं करनी चाहिए? क्योंकि ये जो इन्फॉर्मेशन है ये URL में दिखाई देती है, इसलिए हमें इस मेथड के ज़रिए ये सेंड नहीं करनी चाहिए। इसके बाद अगला पॉइंट है, Get मेथड बाइनरी डेटा को सर्वर में सेंड नहीं कर सकता। बाइनरी डेटा जैसे कि इमेज, वर्ड डॉक्यूमेंट्स। इसके बाद अगला पॉइंट है, Get मेथड से सेंड सभी इन्फॉर्मेशन को सर्वर साइड में यहाँ पे dollar underscore get variable collect कर सकते हैं। तो ये Get मेथड के यहाँ पे पॉइंट्स दिए गए हैं, इनको हमेशा याद रखना चाहिए। इसके बाद इसको हम आगे डिटेल में जानेंगे। तो ये देखो, फॉर्म में हमने वैल्यू भरी अमित, ये यूज़र नेम जो है अमित है। इसके बाद यहाँ पे है पासवर्ड, पासवर्ड यहाँ पे भरा 123 अमित। यूज़र नेम और पासवर्ड भरने के बाद हमें जो आउटपुट मिलेगी वो है अमित और उसके बाद है ये पासवर्ड 123 अमित। तो ये आ गया यूज़र नेम और इसके बाद ये आ गया नीचे पासवर्ड। तो PHP get method में आप फॉर्म की वैल्यू को URL में भी देख सकते हैं, जैसे क्वेश्चन मार्क के साथ यूज़र नेम पासवर्ड देख सकते हैं। इसको हम यहाँ पे URL में समझेंगे। ये देखो, ये URL यहाँ पे आ गया है। तो यहाँ पे ये देखो एच टी टी पी यहाँ पे लिखा हुआ है, इसके बाद ये कॉलन, इसके बाद डबल फॉरवर्ड स्लैश, इसके बाद एग्जांपल, इसके बाद डॉट कॉम, और यहाँ पे फॉरवर्ड स्लैश लिखने के बाद यहाँ पे लिखा हुआ है होम, इसके बाद डॉट पी एच पी, इसके बाद यहाँ पे क्वेश्चन मार्क, और क्वेश्चन मार्क के बाद यहाँ पे लिखा हुआ है यूज़र नेम। यूज़र नेम हमने यहाँ पे भरा था अमित, ये देखो अमित भरा था, तो अमित यहाँ पे यू आर एल में दिखाई दे रहा है किस मेथड से, Get मेथड के जरिए। और एंड पासवर्ड, यहाँ पे ये देखो पासवर्ड भरा था is equal to Amit one two three, तो ये देखो ये पासवर्ड हमने भरा था, ये भी यहाँ पे दिखाई दे रहा है। इसके बाद सबमिट बटन है इज इक्वल टू सबमिट, तो ये देखो यहाँ पे ये जो फॉर्म की वैल्यूज़ हैं यहाँ पे हमें दिखाई दे रही हैं कि हमने यूज़र नेम क्या भरा हुआ है, तो यूज़र नेम यहाँ पे अमित भरा हुआ है, और पासवर्ड क्या भरा हुआ है, तो ये देखो यहाँ पे ये पासवर्ड भरा हुआ है। तो जो Get मेथड होता है इसमें जो इन्फॉर्मेशन होती है ये सिक्योर नहीं होती है, क्योंकि यहाँ पे यूआरएल में हमें ये सारी इन्फॉर्मेशन यहाँ पे दिखाई देती है, तो इसलिए ये जो मेथड है ये सिक्योर नहीं है। इसके बाद हम यहाँ पे post मेथड की डेफिनेशन जानेंगे। तो ये post मेथड की यहाँ पे डेफिनेशन दी गई है। एच टी एम एल फॉर्म में post मेथड के इस्तेमाल करके सेंड की जाने वाली इंफॉर्मेशन H T T P header के साथ सेंड की जाती है। Post मेथड के साथ सेंड की जाने वाली इंफॉर्मेशन यू आर एल में विजिबल नहीं होती है, इसलिए पासवर्ड या सेंसिटिव इंफॉर्मेशन को सर्वर साइड सिक्योर तरीके से सेंड कर सकते हैं। Post मेथड से बाइनरी डेटा जैसे इमेज, वर्ड डॉक्यूमेंट जैसे डेटा को सर्वर साइड में सेंड कर सकते हैं। Post मेथड से सेंड की गई इंफॉर्मेशन सर्वर साइड में डॉलर अंडरस्कोर post variable के जरिए कलेक्ट कर सकते हैं। तो ये post मेथड की यहाँ पे डेफिनेशन हो गई। इसके बाद post मेथड में हमें कुछ पॉइंट्स यहाँ पे याद रखने पड़ेंगे। तो सबसे पहला पॉइंट है, post मेथड से सेंड की जाने वाले डेटा साइज का किसी प्रकार का प्रतिबंध नहीं है। जैसे Get मेथड में लिमिट थी 1024 करेक्टर इसमें आ सकते थे, लेकिन यहाँ पे post मेथड में कोई भी लिमिट नहीं है। इसके बाद सेकंड पॉइंट है, post मेथड के इस्तेमाल से ए एस सी आई आई, इसका मतलब होता है American standard code for information interchange, और बाइनरी डेटा को सर्वर साइड में सेंड कर सकते हैं। इसके बाद अगला पॉइंट है, post मेथड से आपकी इंफॉर्मेशन सिक्योर है। इसके बाद अगला पॉइंट है, post मेथड से सेंड की गई इंफॉर्मेशन सर्वर साइड में डॉलर अंडरस्कोर post variable के साथ कलेक्ट कर सकते हैं। जब हम post मेथड का इस्तेमाल करते हैं तो यूआरएल में फॉर्म की कोई भी वैल्यू यहाँ पे दिखाई नहीं देती है। ये देखो यहाँ पे जो हमने फॉर्म बनाया था उसकी जो वैल्यू थी यहाँ पे दिखाई नहीं दे रही है। जैसे कि Get मेथड में क्या होता था, वहाँ पे जैसे यहाँ पे यूज़र नेम लिखा हुआ है वो भी दिखाई देता है, पासवर्ड लिखा हुआ है वो भी दिखाई देता है, लेकिन यहाँ पे फॉर्म की कोई भी यहाँ पे वैल्यू दिखाई नहीं दे रही है। तो इसीलिए ये जो post मेथड होता है ये सबसे सिक्योर होता है। तो हमें जो यूज़ करना चाहिए वो post मेथड यूज़ करना चाहिए, ना कि Get मेथड। अगली वीडियो में हम ये जानेंगे कि फॉर्म को क्रिएट कैसे किया जाता है post मेथड के ज़रिए और Get मेथड के ज़रिए। तो इसको अगली वीडियो में हम सीखेंगे। तो इस वीडियो में हमने post मेथड और Get मेथड के बारे में जाना। अगर आपको मेरी ये वीडियो अच्छी लगी तो प्लीज़ सब्सक्राइब माय चैनल. धन्यवाद।